दोस्तों, ये palak paneer है और आप मेरे तरीके से बनाएंगे तो कभी भी पालक का कलर नहीं जाएगा। देखिए क्या-क्या सामग्री लगेगी, क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स। तो ये 300 ग्राम पालक है, इसको खूब पानी से धो लिया है और दो मध्यम मीडियम साइज़ के प्याज हैं, मोटा-मोटा काट लिया, 2 इंच अदरक का टुकड़ा, 10-12 कलियाँ लहसुन की, एक बड़ा टमाटर है, इसको मोटा-मोटा चॉप कर लीजिए। और इसके बाद अब मसाले देखते हैं। आधा चम्मच ये पिसी लाल मिर्च है, चटपटी है थोड़ी, और एक चम्मच पिसी धनिया, आधा चम्मच पिसी हल्दी, आधा चम्मच पिसा Garam masala, आधा चम्मच भुना जीरा, थोड़ा सा 2 पिंच अजवाइन और ये नमक स्वाद के अनुसार। अभी और भी कुछ बाकी है। पनीर दोस्तों देखिए ये मार्केट वाला है, जो पैकिंग वाला आता है, तो ये वही है, आप ले लीजिए 150 ग्राम। और ये दही नहीं है इसलिए मैंने छाछ का इस्तेमाल किया। अब दोस्तों ये पानी चढ़ा दिया है, 4 ग्लास ये खौल रहा अच्छे से। आधा चम्मच इसमें नमक डाल देंगे और आधा चम्मच इसमें चीनी डाल देंगे। आप डरिए नहीं, सब्जी आपकी मीठी नहीं होगी। और इसको अच्छे से मिला लेंगे और गैस की फ्लेम हाई रहनी चाहिए। और इसमें पालक डाल देंगे। दोस्तों देखिए सभी पालक के पत्तों में डंडियाँ बनी हुई हैं। पालक को खोल के अच्छे से धोइएगा और अच्छे से छांटिएगा। छांट के के बीच में कई बार कीड़ा घास ना हो, और हल्का नमक पानी, गुनगुने पानी में नमक डाल के उसको तब धोइएगा। और इसको गैस को खूब तेज़ पानी में ही एक या एक से दो मिनट बस खौलेगी पालक, बहुत ज़्यादा देर नहीं चढ़ी रहने देंगे। तो मैं कह रही थी कि बहुत खोल के हर पत्ते को खोलिएगा, क्योंकि पालक में कई बार कितनी अच्छा भी आप कहीं से मंगाएं उसमें कीड़े निकलते हैं। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा गलनी नहीं, गल गई है, लेकिन बहुत ज़्यादा दबनी नहीं चाहिए। अब दोस्तों मैंने एक बर्तन दूसरा ले लिया है, उसमें ठंडा, बहुत ठंडा पानी उसको ले लेंगे। ये देखिए बहुत ठंडा पानी है, chilled वाटर है। उसमें उस गरम से निकाल निकाल के इसमें डालते जाएंगे, सीधे इसी में डालेंगे।
दोस्तों, ये प्रोसेस बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपकी पालक अगर आप किसी प्लेट में निकाल के रख देंगे तो वो पालक गर्म होने की वजह से और ज़्यादा पक जाएगी और इसका कलर चला जाएगा। तो अगर आप इस तरीके से करेंगे तो कभी भी आपका पालक का कलर नहीं जाएगा। अब इसको ठंडा होने देंगे। अब मसाले की तैयारी कर लेंगे। तो देखिए, मैंने एक पैन चढ़ा दिया, उसमें थोड़ा सा तेल डाल दिया, वन टेबल स्पून ऑयल डाल दिया। सरसों का डाला था, उसको खूब अच्छे से खौला लिया, इसलिए दिख नहीं रहा। अब दोस्तों, मैंने इसमें हरी मिर्च एक काट के डाली है, जो मैंने उस जगह नहीं बताई थी आपको। अब इसमें अदरक, प्याज, लहसुन और हरी मिर्च सभी कुछ डाल देंगे। ये देखिए, मैं उधर इंग्रेडिएंट्स आपको बता रही थी, उसमें हरी मिर्च नहीं बताई थी। तो और ये थोड़ी सी जो अजवाइन है, दो चुटकी ये इस जगह डाल दी है और इन सबको भून लेंगे। दोस्तों, प्याज को गैस आप धीमी रखें, गैस तेज़ नहीं करें। अगर आप लगातार चला रहे हो तो मीडियम फ्लेम में रखें और अगर आप थोड़ा कुछ कर रहे हैं, देखिए टमाटर भी डाल दिया। प्याज बस गुलाबी गुलाबी होना चाहिए, सॉफ्ट होना चाहिए, कच्चापन उसका जाना चाहिए सभी चीज़ का। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, टमाटर, इनका कच्चापन ख़त्म होना चाहिए, लेकिन ये जलना नहीं चाहिए। अगर जल जाएगा तो आपके palak paneer में आपको महक पता चलेगी कि जल गया है, तो इसलिए बस सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें देखिए नमक डाल देंगे, आधा चम्मच। नमक डालने से ये मुलायम जल्दी हो जाएगा। और थोड़ा नमक बाद में डालेंगे, ये ध्यान रखिएगा। और आप आगे ध्यान भी रखिएगा कि मैंने आधा नमक डाला हुआ है प्याज और लहसुन मिर्च भूनते समय, इसलिए नमक को आप पहले ही अलग कर लीजिएगा कि टोटल नमक कितना डालना है। तो उसका आधा इधर डाल दीजिएगा, आधा उधर। ऐसा ना हो कि आप इधर भी डाल दें और उसके बाद उधर भी डाल दें। और अगर आपका बाय चांस नमक ज़्यादा हो जाए तो दोस्तों एक ट्रिक भी बता देती हूँ मैं कि एक आप आटे की गोली लीजिएगा, कच्चा आटा एक लोई छोटी सी बनाइएगा और उसको पकते में डाल दीजिएगा, तो नमक आपका बैलेंस हो जाएगा। दोस्तों ये बहुत बड़ी ट्रिक होती है। अब दोस्तों ये पक गया है, अब इसको ठंडा होने रख देंगे पाँच मिनट। पाँच मिनट देखिए ये ठंडा हो गया है। पाँच मिनट के बाद देखिए ये जार में पलट लेंगे। दोस्तों लॉकडाउन चल रहा है इसलिए ब्लेंडर ठीक नहीं है।
ग्राइंडर, तो इसीलिए इसमें पीस ले रही। कोई बात नहीं, जुगाड़ होना चाहिए। हम इंडियन महिलाओं को हर चीज़ में जुगाड़ आता है, जुगाड़ू महिलाएं। तो पीसने, अब देखिए दोस्तों ये पालक है, देखिए कितना अच्छा कलर बनाया हुआ है। पालक बिल्कुल भी कलर नहीं बदला है, इतनी देर पक भी चुकी है। और ये देखिए सॉफ्ट भी हो गई है, आप ऐसा भी नहीं कह सकते कच्ची है। अब दोस्तों उसको उधर पीस लिया मैंने। अब इधर इसमें एक चमचा सरसों का तेल डालेंगे और इसको एकदम पक जाने देंगे कि देखिए बिल्कुल सफ़ेद हो गया। अब हल्दी डालेंगे, मिर्च डालेंगे, भुना जीरा, पिसी धनिया, ये तीनों चीज़ें आधा चम्मच थी, पिसी धनिया एक चम्मच है। दोस्तों Garam masala बाद में डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और कलर अच्छे से तेल में घुल जाए। देखिए बहुत ज़्यादा तेल मसाले का भी नहीं बन रहा, बहुत मसाले भी नहीं है, पर स्वाद बहुत आने वाला है। तो इसको अच्छे से भुन जाने देंगे। आप देखिए जो पेस्ट तैयार हुआ है पालक, प्याज, टमाटर का, उसका देखिए कलर नहीं गया, बिल्कुल कलर ऐसा लगता है जैसे बिल्कुल कच्ची पालक। और आपके सामने मैंने उबाली है और सब करा, लेकिन देखिए कलर बिल्कुल बढ़िया बना हुआ है। अब इस दोस्तों ये उबली हुई है, पकी हुई है, इसलिए इस बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे इसको, क्योंकि फिर इसका बहुत सारी इसमें चीज़ें कैल्शियम विटामिन्स होते हैं वो सब चले जाते हैं। और दूसरा जो उसमें पौष्टिक चीज़ें होती हैं पालक में जिस वजह से खाई जाती है वो ख़त्म हो जाती है, फिर वो खाली नाम सब्जी बचती है। इसलिए आप उसको इसको इतना ज़्यादा ना भूनें। और ये देखिए अब इसमें ये दही डाल दिया है, छाछ जो दही आपके पास हो तो दो चम्मच दो चम्मच दही डाल दीजिए, मीठा दही हो। अगर खट्टा दही हो तो एक चम्मच डालिए, अगर नहीं तो फिर आपका palak paneer बहुत खट्टा होने वाला है, हो जाएगा। और छाछ खट्टी नहीं है इसलिए मैंने आधी कटोरी डाल दी है। अब इसमें पनीर के क्यूब्स भी डाल देंगे। ये देखिए आप जिस साइज़ के छोटे बड़े काटना चाहें काट लीजिए। थोड़ा सा इसको बस पकने देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, खूब अच्छे से खौलने लगे। ये देखिए अब नमक दोस्तों आधा नमक वहाँ डाला था और आधा नमक यहाँ डाल दिया है।
Garam masala डाल देंगे। ये देखिए आधा चम्मच Garam masala डाल दिया। बाकी आप अपने स्वाद के, क्योंकि हरी मिर्च भी एक बड़ी पड़ी है और लाल मिर्च भी पड़ी, Garam masala तो चटपटा आप अपने अगर बच्चों को खाना हो तो हरी मिर्च को आप स्किप कर दीजिए, मत डालिए। दोस्तों बिल्कुल तैयार हो गया। अब चलिए निकाल लेते हैं। आप इसको पराठे के संग, पूड़ी के संग, चावल के संग, अगर आपको गाढ़ा लगे तो आप बीच में जहाँ पनीर डालते हैं वहीं पर थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा, आधा कप। मैंने आधा कप पानी डाला था पर मैं बताना भूल गई, तो आप उस जगह पर पानी डाल लीजिएगा, सिर्फ आधा कप। दोस्तों तैयार है। चलिए ये Fresh Cream डाल लेते हैं। अभी तो सिर्फ प्लेट रखते समय सुंदर लगे इसलिए, लेकिन बाद में ये क्रीम मिल जाती है। और ये पनीर के दो टुकड़े डाल दिए हैं उसमें। तो दोस्तों एंजॉय करिए, खाइए, बनाइए। अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। अच्छा बुरा जैसा लगे comments करिए। चलिए फिर मिलते हैं Geetanjali ki duniya में किसी नई चीज़।